साथियों, 21 सदी के इस समय में आपकी हमारी जिन्दगी में हर रोज स्पेस टेक्नलोजी की भूमी का बढ़ती जा रही है जितनी जादा भूमी का, जितने जादा एप्लिकेशन, उतनी ही जादा संभाव ना है 21 सदी में स्पेस टेक एक बड़े रिवलुशन का आधार बनने वाला है स्पेस टेक अब केवल दूर स्पेस की नहीं, बलकि हमारे पर्सनल स्पेस की टेकनलोजी बनने जा रही है सामान्य मानवी के जीवन में स्पेस टेकनलोजी की जो भूमी का है रोज मरा की जिन्तिके में जिस तरह स्पेस टेकनलोजी सामील है उसकी तरफ अक्सर हम लोगों का ध्यान नहीं जाता है हम टीवी खोलते हैं, इतने सारे चैनल्स हमें उपलब्द है लेकिन बहुत कम लोगों का पता है कि ये सैट्रिलाइट की मदद से हो रहा है कहीं आना जाना हो, ये देखना हो कि ट्रापिक है या नहीं सौर्टेस रास्ता कौन सा है, ये सब किसकी मदद से हो रहा है सैट्रिलाइट की मदद से हो रहा है अर्बन प्लानिंग के इतने काम है कहीं रोड बन रहे हैं, कहीं ब्रीज बन रहे हैं कहीं स्कूल, कहीं अस्पदाल बन रहे हैं कहीं ground water table check करना है infra project की monitoring करनी है यह सारे काम satellite की मदद से हो रहे हैं हमारी जो coastal areas है उनकी planning के लिए उनके development में भी space technology की बड़ी भूमी का है समुद्र में जाने वाले मचवारों को भी satellite के जरिये fishing और समुद्री तुफारों की जानकारी पहले से मिल जाती है आज बारिस के जो अनुमान आ रहे हैं और करीब करीब सही निकल रहे हैं उसी प्रकार से जब cycle आता है exit उसका fall point क्या होगा किस दिशा में जाएगा कितने घंटे कितने minute पर वो fall करेगा यह सारी बारिकिया सेटलाइट की मदद से मिल रही है इतना ही नहीं agriculture sector में चाए फसल बिमा योजना हो soil health card का भ्यान हो सभी में space technology का इस्तवाल हो रहा है बीना space technology के हम आज के आदुनिक aviation sector की कलपना भी नहीं कर सकते यह सब सामान्य मानवी के जीवन से जुड़े हुए विशे है बविश में और आपको मालूम आगा इस बार बजेट में हमने टीवी के माध्यम से बच्चों को टूशन देने का पढ़ाने का एक बड़ा अभियान करने की होज़ना बजेट में बताई है इतना ही नहीं जो competitive exam में जा रहे हैं और जिन बच्चों को गाउँ छोड़कर के बड़े शहरों में बहुत महंगी फी दे करके टूशन लेना पढ़ता है उसको भी हम इस सेटलाइट के माध्यम से उसके घर तक इसके requirement के अनुसार सिलेबस तयार करवा रहे हैं ताकि बच्चे उनको एक्ष्टा खर्चा न कपड़े और गरीब का गरीब बच्चा भी अच्छे से अच्छी टूशन सेटलाइट के माध्यम से अपने टीवी स्कीन पर अपने लेप्टोप के स्कीन पर अपने मोबाइल पर आसानी से प्राप्त कर सके उस दिशा में हम जा रहे हैं साथ्यों भविश्ट में ऐसे ही एनेग शेत्रों में Space Trek का इस्तेमाल जादा से जादा बढ़ने वाला है। हम कैसे Space Technology को सामान्य मानवे के लिए जादा से जादा सुलप बना सके। कैसे Space Trek Ease of Living को बढ़ाने का माध्यम बने और कैसे हम इस Technology का इस्तेमाल देश के विकास और सामर्थ के लिए कर सकते हैं। इस दिशा में इन स्पेस और प्राइवेट प्लेयर्स को लगातार काम करने की ज़रूत है जियो स्पेशल मैपिंग से भी जूड़ी कितनी ही संभावनाएं हमारे सामने हैं प्राइवेट सेक्टर की इनमें बहुत बड़ी भूमिका हो सकती हैं हमारे पास आज सरकारी सेट्र का बड़ा डेटा अवेलेबल है अब आने वाले समय में प्राइवेट सेक्टर के पास भी अपना काफी डेता होगा डेता की ये पूंजी आपको दुनिया में आपको बहुत बड़ी ताकत देने वाली है इस समय दुनिया में स्पेस इंडेस्ट्री का साइज करीब 400 बिलि 2040 तक इसके वन ट्रिलियन डॉलर इंडेस्ट्री बनने की संभावना पड़ी हुई है आज हमारे पास टैलेंट भी है एक्स्पिरियंस भी है लेकिन आज इस इंडेस्ट्री में हमारे पार्टिसिपंट सेपन के वल जन्भागीदारी या देविस प्राइवेट पार्ट्र सिरफ 2% है हमें ग्लोबल स्पेस इंडेस्ट्री में अपना शेर बढ़ाना होगा और इसमें हमारे प्राइवेट सेक्टर की बड़ी भूमिका है मैं आने वाले समय में स्पेस टूरिजम और स्पेस डिप्लोमसी के खेत्र में भी भारत की मजबुत भूमिका देख रहा हू भारत की स्पेस कंपनियां ग्लोबल बने हमारे पास ग्लोबल स्पेस कंपनी हो ये पूरे देश के लिए गवरव की बात होगी